जय हिंद दोस्तों, वेलकम बैक और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव फ्रेंड्स, आज के वीडियो का टाइटल है India refuse to support UN resolution on Israel Gaza war.
और मैं हूं राजेश। हाँ, तो मतलब यूएन रिजोल्यूशन में जो बोला गया था तो इंडिया ने मतलब रिफ्यूज कर दिया है, मतलब ऐसा नहीं बोला है कि हम गाजा वॉर को सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसा नहीं बोला गया है और भारत ने रिफ्यूज कर दिया है। लेकिन हालांकि ये वीडियो जो है world affair चैनल की ओर से है दोस्तों, लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना ताकि आपको भी पूरी जानकारी मिल सके और वीडियो पूरा मज़ेदार रहने वाला है क्योंकि प्रशांत धवन जी का ये वीडियो है world affair चैनल का, तो हमें पूरी डिटेल में जानकारी हर बार मिलती है और अच्छी जानकारी मिलती है। तो चलिए दोस्तों पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं। उसके पहले चैनल पे पहली बार आए और अब तक हमने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा
और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर से कीजिएगा।
चलिए वीडियो स्टार्ट करते
नमस्कार and welcome you all to world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हाल ही में जो वोटिंग हुई है इजराइल गाजा वॉर से रिलेटेड यूनाइटेड नेशंस में, वहां पर इंडिया, पाकिस्तान, यूएस समेत बाकी कंट्रीज ने किस तरीके से वोट किया, किस कंट्री ने किसे सपोर्ट किया। नाउ पहली बात तो ना यहाँ पे आपको यह समझना होगा, इजराइल आज के समय नर्क बना रहा है नॉर्दर्न गाजा को। आपको अभी इमेजेस दिखाऊंगा, डेटा दिखाऊंगा, it is literally a living hell. यहाँ पे आप देख पाओगे Israel unleashes pure horror on Gaza.
हैं।
और सबसे अजीब बात मुझको यहाँ पर यह लगी, फिलिस्तीन की तरफ से आवाज़ ये आई कि टोटल इनके सात हज़ार के आसपास लोग मारे जा चुके हैं।
ओ
जो बाइडन, जो यूएस प्रेसिडेंट है, उन्होंने कहा कि मुझे थोड़ा सा डाउट है कि इतने लोग मरे हैं नहीं मरे। उसके बाद से ना हमने ये देखा है कि फिलिस्तीन के ऑफिशियल्स ने एक पूरी लिस्ट पब्लिश कर दी उन लोगों की जिनकी मौत हुई है इजराइल की बॉम्बिंग के बाद।
छः हजार सात सौ उनतालीस।
लिटरली एक कंप्लीट लिस्ट हजारों नामों के साथ। और यहाँ पे आप सैटेलाइट इमेजेस से देख पाओगे कि कितनी डिस्ट्रक्शन हुई है नॉर्दर्न गाजा में।
हो ये बात वाली इमेज देख, खत्म कर दिया देख।
इधर यहाँ पे आप देख पाओगे ये इस टाइप के घर एक टाइम पे बने हुए थे, अब इनका ये हाल हो चुका है।
हाँ,
ये कॉलोनीज थी एक टाइम पर, अब ये हाल हो चुका है, बिल्कुल चपटा कर दिया गया है।
ओ मैदान जैसा मतलब ग्राउंड जैसा कर दिया।
आई मीन लिटरली कई जगह ना लगता ही नहीं है कि एक टाइम पर ह्यूमन बींग्स रहा करते थे, कोई यहाँ पर रहता भी था। एवरीथिंग हैज बीन डिस्ट्रॉयड। ये ऑफ कोर्स मैं गाजा के नॉर्दर्न एरिया की ही बात कर रहा हूँ, सदर्न पार्ट में अभी भी हालत ठीक ठाक है। नाउ आप अगर इसराइल से पूछोगे कि ऐसी तबाही करने की क्या ज़रूरत है, तो इनके प्रधानमंत्री ने हाल ही में ये वीडियो करी है पोस्ट। इस वीडियो में उन्होंने दिखाया है कि किस तरीके से इनके हिसाब से कई जो हॉस्पिटल्स हैं और रिहायशी एरिया है वहां पर हमास ने अंडरग्राउंड नेटवर्क बना रखा है। ये देखो, ये जी एक हॉस्पिटल है, ये थ्री डी एनिमेशन है। ये इसराइल के पीएम कह रहे हैं कि ऐसे हॉस्पिटल्स के अंडर हमास के ऑफिसेज है। ये है जी हमास।
अच्छा,
मैंने आपको कहा था ना, जितना गाजा ऊपर से है उससे काफ़ी ज़्यादा तो नीचे से है।
Oh my God. हम्म <laughs>
तो देखो अगेन दोनों साइड्स कह रही है कि हम क्या करें, मजबूरी है हमारी। तो अगेन आप अगर इसराइल से पूछोगे कि ये सब क्यों कर रहे हो आप, तो ये लोग कहेंगे कि हमारी मजबूरी है, क्या करें, ऐसी बॉम्बिंग हमको करनी ही होगी। ना इसी बीच क्या होता है कि जॉर्डन देश, यहाँ पर आप देख पाओगे ये एशिया का मैप, ये है हमारा प्यारा भारत, और यहाँ पे आप देख पाओगे मैप में आपको दिख जाएगा जॉर्डन। जॉर्डन के बिल्कुल साथ में आपको इसराइल मिलेगा और Jordan of course border share करता है फिलिस्तीन के साथ भी, एटलीस्ट इंटरनेशनल मैप्स के हिसाब से शेयर करता ही है।
हाँ।
तो जॉर्डन की सरकार गई यूनाइटेड नेशंस में, जी हाँ यूनाइटेड नेशंस जिसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे यूएस न्यूयॉर्क में। तो यूनाइटेड नेशंस की जो जनरल असेंबली है, सिक्योरिटी काउंसिल नहीं जहां पर वीटो होता है, जनरल असेंबली जहां पर 193 से ऊपर मेंबर हैं, तो यहां पर गई जॉर्डन की सरकार। इन्होंने ये कहा कि चलिए वोटिंग करते हैं, पूरी ग्लोबल कम्युनिटी से पूछते हैं कि जो अत्याचार फिलिस्तीन पे हो रहा है, जो बॉम्बिंग हो रही है, जो लोग मारे जा रहे हैं, ये रुकना चाहिए या नहीं ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर, चलो सब लोग मिलकर वोट करो। तो इसी इशू को लेकर हाल ही में वोट हुआ कि क्या हमको फोकस करना चाहिए on the protection of civilians and upholding legal and humanitarian obligations in फिलिस्तीन। Now अब यहां पे ना वोटिंग करना था, अगर आप इस वोट में यस वोट करते हो तो मतलब आप फिलिस्तीन के साथ हो, आप कह रहे हो कि अभी के लिए बस बहुत खून खराबा हो गया, बहुत यहाँ पे बॉम्बिंग हो गई, बस वॉयलेंस रोक दो। अगर आप नो वोट करते हो तो आप ये कह रहे हो कि इसराइल जो कर रहा है करने दो। और अगर आप एब्सटेन वोट कर देते हो, एब्सटेन मतलब कि देखिए ना हम यस वोट कर रहे हैं ना नो वोट कर रहे हैं, हम बस अभी यहाँ पर खुद का कुछ ओपिनियन नहीं देना चाहते।
फेवर में 120।
तो इंटरेस्टिंगली 120 देशों ने यस वोट किया। इसमें ऑब्वियसली सारे जो मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज हैं ये आपको मिलेंगे। सऊदी अरेबिया ने यस वोट किया कि अभी के लिए जो हो रहा है इसको रोकने की आवश्यकता है ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर। आप यहाँ पे देख पाओगे पाकिस्तान ऑब्वियसली यहाँ पे यस वोट करेगा, ओमान ने यस वोट किया है। बेसिकली ऑलमोस्ट सारी मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्रीज ने यहाँ पर यस वोट किया है। उसके अलावा कई और यूरोपियाई देश भी हैं, उन्होंने भी कहा है कि बहुत ज़्यादा अभी खून खराबा हो रहा है, हमें इसको रोकने की ज़रूरत है। बेल्जियम ने यस वोट कर दिया, नेपाल ने यस वोट किया, फ्रांस ने भी यस वोट कर दिया। बट इंटरेस्टिंग बात देखिए, अगेंस्ट इस रेजोल्यूशन के जॉर्डन देश द्वारा जो लाया गया ये रेजोल्यूशन है, इसके अगेंस्ट 14 कंट्रीज ने वोट किया है। ये 14 कंट्रीज कौन कौन सी हैं? एक तो इसराइल ऑब्वियसली खुद इसराइल नहीं चाहेगा कि ये रेजोल्यूशन पास हो जाए, यूएस ने भी इसके अगेंस्ट वोट किया। बट इंटरेस्टिंग बात देखने वाली ये थी कि यूएसए के भी जो बहुत ही ज्यादा करीबी मित्र मुल्क कंट्रीज हैं वो भी ना एक बार को पीछे हट गए। उन्होंने कहा कि अब पता है क्या है, इस रेजोल्यूशन के अगेंस्ट वोट करेंगे ना बहुत खराब लगेगा। तो बहुत से कंट्रीज ने, 45 कंट्रीज ने एब्सटेन कर दिया, ना येस वोट किया ना नो वोट किया।
नो।
इसमें इंडिया भी शामिल था, ना सिर्फ इंडिया, यहाँ पे आप देख पाओगे आइसलैंड, ग्रीस, जर्मनी, यूके जो यूजुअली यूएसए का साथ देते हैं इस इशू को लेकर ना, ये सब भी कंट्रीज कह रहे थे कि देखिए हम इसराइल के साथ तो नहीं खड़े हो पाएंगे इस इशू में, क्योंकि जो हो रहा है, जो इमेजेस सामने आ रही हैं, दे आर क्वाइट बैड।
हम्म। ऑस्ट्रेलिया।
अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि ना इंडिया ने इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट किया ना इसके अगेंस्ट बोला, ये क्यों? देखो मेरे हिसाब से इंडिया ने ठीक किया है, और मैं ये सिर्फ इसलिए नहीं कह रहा क्योंकि मैं भारत का निवासी हूँ। मैं यहाँ पे एक बहुत ही रैशनल बात आपको बताऊंगा। इस रेजोल्यूशन में ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होनी चाहिए थी, निंदा होनी चाहिए थी कि जो सबसे पहले हमास ने आतंकवादी हमला किया था सात अक्टूबर को, जिसकी वजह से ये सब कुछ स्टार्ट हुआ ना, इसकी निंदा इस पूरे रेजोल्यूशन में थी ही नहीं।
हम्म।
तो इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट करना बनता था नहीं, ये आपको समझना होगा, ठीक है। तो जब आप कंडेमनेशन नहीं करोगे हमास के आतंकवादी हमले की, तो थोड़ा बहुत बायस दिखता है वहां पर, ठीक है। दूसरी बात यहाँ पर यह आती है कि इस रेजोल्यूशन के आप अगर अगेंस्ट वोट कर दो, वो भी खराब लगता है, क्योंकि अगेन जो इमेजेस सामने आ रही हैं, आप अगर ये कहते हो कि नहीं होने दो जो हो रहा है, इसराइल को खुली छूट दो, उसमें भी जो वेस्ट एशियन कंट्रीज हैं, सऊदी अरेबिया है, कई इस्लामिक कंट्रीज हैं, वो इंडिया को देखकर कहते हैं कि आप चाहते हैं कि होने दें ये सब जो इसराइल कर रहा है वो अलाउ करे। तो इंडिया ने यहाँ पर सही रास्ता अपनाया है। ऐसा नहीं है कि हम रिस्पॉन्सिबिलिटी से बचे हैं या you know खुद को कंट्रोवर्सी से दूर रखा है। ये रेजोल्यूशन ही अजीब सा था कि सिर्फ यहाँ पे बात की जा रही है कि अभी सीज फायर कर दो।
हम्म।
जो मेन इशू था, जब तक आप उसे कंडेम नहीं करोगे, जब तक आप वहां पे लोगों का ध्यान नहीं लेकर जाओगे और ये नहीं कहोगे कि शुरुआत गलत हुई थी, जो हमास ने किया था वो गलत था, मगर हम ऐसा नहीं कर सकते कि आंख के बदले आंख ली जाएगी, वॉलेंस के बदले वॉलेंस होगा, तो समझ में आता। तो अगेन यहाँ पर मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन, आपके हिसाब से क्या आप मानते हैं कि इंडिया की जो पोजीशन थी यहाँ पर ये सही थी, या फिर आप मानते हैं कि नहीं, यहाँ पे ना इंडिया को ह्यूमैनिटेरियन बेसिस पर खड़ा होना चाहिए था, बाकी कंट्रीज के साथ इसराइल के अगेंस्ट वोट करना चाहिए था? मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन, आपके हिसाब से इंडिया को इसराइल के समर्थन में वोट करना चाहिए था, इसराइल के अगेंस्ट, या फिर जो अभी एब्सटेन किया है यही ठीक है? नाउ फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ली क्वांग, ये हाल ही में इनकी मृत्यु हो चुकी है, बहुत न्यूज़ में है।
ओ।
आपको बताना है कि ली क्वांग किस कंट्री के प्रधानमंत्री थे, प्रीमियर थे। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, भूटान, थाईलैंड, सिंगापुर या फिर चाइना। comment सेक्शन में करिए उत्तर।
थाईलैंड।
जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी comment को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और अनअकैडमी के देखिए ऑफर चल रहे हैं आज के समय।
तो थैंक यू दोस्तों वीडियो को ये, और आपको सही बताऊँ तो इंडिया ने मेरे हिसाब से तो सही किया है।
हाँ, सही किया।
मैं भी मानता हूँ कि ये अ, क्योंकि देखो इसमें क्या हुआ कि जॉर्डन ने डायरेक्टली बोल दिया कि भाई हम वोटिंग कर लेते हैं और को मतलब अब ये युद्ध जो है वो रुकना चाहिए या नहीं चाहिए, ठीक है, तो डायरेक्टली वोटिंग कर लेते थे।
हम्म। हम्म।
उसमें हालांकि फेवर में वोटिंग ज़्यादा हुई है, सब लोग यही, और इंडिया ने भले मतलब हाँ या ना में जवाब नहीं दिया है, सपोर्ट किया है नहीं, रिफ्यूज़ कर दिया, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि इंडिया ऐसा नहीं चाहता कि बंद ना हो। इंडिया भी यही चाहता है कि ह्यूमैनिटी बेस पे अब ये ख़त्म होना है, बट इंडिया ये कहना चाहता है कि जो ओरिजिनलिटी है, जो इसमें जो हुआ है उसको बाहर लाया जाए और दुनिया को पता चले, फिर डायरेक्टली आप वोटिंग मत करवाओ, मतलब ये स्टैंड हो सकता है।
हाँ। हम्म। हाँ, पहले मतलब हम्म।
और बात रही बाकी देशों की, तो बाकी देशों बहुत सारे देश जो खास करके जितने भी मुस्लिम कंट्री है उन्होंने यस वाले में वोट किया है और बाकी जो यूएस वगैरह है उन लोगों ने नो में दिया है।
हम्म। हाँ।
तो इंडिया ने दोनों तरफ मतलब हाँ या ना का जवाब कहीं कुछ भी नहीं दिया। उसका मतलब यही होता है कि भाई हमारा जो रिलेशन है मुस्लिम कंट्री जितने भी हैं उनको, उन लोगों के साथ भी अच्छे हो रहे, उसके साथ भी ट्रेड स्टार्ट है, तो कहीं ना कहीं हमने जो सारे स्टेप लिए हैं उस स्टेप के ऊपर पानी ना फिर जाए। तो उस हिसाब से भारत की जो फॉरेन पॉलिसी है वो भी बहुत सारी चेंज हुई है, तो उस हिसाब से भी ना लिया हो इंडिया ने। लेकिन जो इंडिया ने किया हम तो मानते हैं सही किया है, उसमें कुछ गलत नहीं, क्योंकि देखो ह्यूमैनिटी बेस पे अभी हमने वोट कर दिया हमास के रिलेटेड, मतलब कि युद्ध रोकना चाहिए या नहीं, तो चलो ठीक है मना कर दिया भाई ये रोकना चाहिए, तो फिर इसराइल को बुरा लग सकता है क्योंकि इसराइल ने उसके अगेंस्ट में वोट किया है ना।
हम्म, हाँ, सही किया। हम्म। हम्म। हाँ।
अब भारत अगेंस्ट या तो अगेंस्ट में करेगा तो जो हमने यहाँ से एड जो भेजे थे वो गलत हो सकते हैं, तो इसलिए भारत है तो न्यूट्रल रहा, नहीं हाँ नहीं ना।
हम्म, और पे ये आतंकवादी का खात्मा तो होना चाहिए, लेकिन मतलब ये पब्लिक का भी इश्यू है कि उनको भी प्रॉब्लम हो रही है।
हम्म। देखो इसराइल में कई सालों से ये सारा मामला चलता आ रहा है।
हम्म।
अब वहाँ पे आतंकवादी भी एक्टिविटीज़ है, उसमें भी कोई गलत सी गलत न्यूज़ नहीं है, वहाँ पे आतंकवादी भी एक्टिविटीज़ है, है ऑलरेडी है।
हाँ।
लेकिन ये हमास वाला जो मामला हुआ वो अब युद्ध के तौर पे, मतलब इसराइल यही चाहता था और उसको ऑलरेडी उकसाया हुआ था, तो मतलब गलती या समझ लो या जिम्मेदारी समझ लो, कुछ भी समझ लो, दोनों तरफ से है, एक सिर्फ हमास के तरफ से नहीं है, दोनों तरफ से, क्योंकि हमास हर बार ये कर रहा था तो इसराइल ने ऐसा सोचा कि अब एक साथ इसको ऐसा उकसाया जाता है कि हमला कर दे और उसको ख़त्म ही किया जाए, ताकि यह अभी लाइफ टाइम की जो है वो ख़त्म हो जाए बातें।
हाँ। हम्म। हम्म, जन <laughs>
तो ये हो सकता है, बट इसमें हम भी श्योर नहीं, ये हो सकता है ऐसा हम मानते हैं। लेकिन मेरे हिसाब से सही दोस्तों आपकी क्या राय है, आप हमें comment में लिखकर ज़रूर बताएगा, क्योंकि जब युद्ध हुआ था रशिया एंड यूक्रेन के बीच में, तभी भी इंडिया ने यही किया था, मतलब किसी देश को सपोर्ट नहीं किया।
हाँ, न्यूट्रल रहे थे, किसी को भी सपोर्ट नहीं किया था।
हाँ, न्यूट्रल ही रहे थे, क्योंकि इंडिया इतना अच्छा दोस्त है रशिया का, तो हमारा जो रिलेशन है रशिया के साथ पहले से है, कई सालों से है, और खास करके बीच में यूक्रेन, यूक्रेन के साथ इतने रिलेशन अच्छे अच्छे तो नहीं लेकिन ख़राब भी नहीं थे यूक्रेन के साथ रिलेशन, लेकिन इंडिया ने वहाँ पे भी मतलब हेल्प नहीं किया था।
हम्म। रसिया का। हम्म।
तो ये है ना, ये यही साबित होता है भाई हम हमारी फॉरेन का जो पॉलिसी है उसके हिसाब से चलेंगे, ताकि किसी देश को, क्योंकि हमें तो भाई हमारा इतना बड़ा देश है, इतनी इतनी ज़्यादा आवाम है और हमारी जो आवाम है हर एक कंट्री में बस रही है, ऐसा तो नहीं सिर्फ इसराइल में बस रही हो या तो फिर सिर्फ रशिया में हो, ऑलमोस्ट कंट्री में है जो हाँ इंडियन पीपल जो है, ठीक है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो उस हिसाब से सब कुछ देख के करना चाहिए। और खास करके जब इंडिया के ऊपर कुछ आएगा ना, तभी यही देश जो है कोई मतलब हेल्प करने नहीं आएगा।
हाँ।
जो बड़े बड़े देश से चार पांच उसको छोड़ के कोई देश हेल्प करने वाला नहीं है।
<laughs>
तो मेरे हिसाब से इंडिया ने जो किया वो सही है, क्योंकि अभी जिस हिसाब से कतर के साथ हो रहा है, अभी कतर वाला न्यूज़ आपने दोस्तों देखा होगा कि हमारे जो आठ जो एक्स नेवी ऑफिसर थे जिनको सजाए मौत की सज़ा सुनाई गई है, तो उन वाले सिनारियों में अब इंडिया को हेल्प लेनी ज़रूरत पड़ेगी।
सही किया। हम्म। हम्म। हम्म नेवी ऑफिसर थे। हम्म।
लेकिन मेरे को जहाँ तक लग रहा है उस वाले सिनारियो में इंडिया किसी की हेल्प नहीं लेगा, खुद ही लड़ लेगा।
हाँ, अकेले ही सब संभाल लेगा।
हाँ, जैसे कनाडा को मतलब घुटने टिकवाए, वैसे अब कतर की बारी है।
<laughs> हाँ। हम्म।
आ, आशा करते हैं, बट यही हम भी यही चाहते हैं, ये जो इजराइल वाला मामला है जल्द से जल्द इसके ऊपर शांति से वार्तालाप होके ख़त्म हो जाए, या तो फिर आतंकवादी को एक ही साथ सफाया कर दे, या फिर कुछ भी करे, लेकिन ये ख़त्म करो यार, क्योंकि ख़त्म तो यार ह्यूमैनिटी बेस पे मैं बोल रहा हूँ, ख़त्म होना चाहिए।
हाँ। हम्म। खत्म कर ख- मतलब खत्म होना चाहिए अभी ये। हम्म। हम्म।
गाजा के लोग हो या इजराइल के, सब लोग इंसान है।
हम्म।
ये जो धर्म वाली बात है ये दोस्तों हमने खड़ी की है, ऊपर वाला ने कुछ नहीं किया है, क्योंकि उसने तो हमें एक मानव इंसान इंसान के हाँ इंसान और समाज बनाया है।
हाँ, उसने तो सब इंसान को हम्म समान बनाया है। हम्म।
बाकी ये जो जाति भाति भेदभाव ये सब कुछ हमारा किया धरा है जो हम भुगत रहे हैं।
हम्म।
तो ये उससे हटके कुछ बात मैं कर रहा हूँ कि ये सबसे पहले यही बात जो है इजराइल वाली, अब ये युद्ध है वो रुकना चाहिए, ख़त्म होना चाहिए, ताकि सब लोग आराम से ज़िंदगी जी सके और अपना जो काम है कर सके और जो कर्म है वो कर सके। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं और एक नए वीडियो में आपके साथ। इस वीडियो से विदाई लेते हैं। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।